Hello student, myself Usha Bhimani. I will teach you social science chapter number first for class six. Class किसका हम चैप्टर नंबर फर्स्ट पढ़ेंगे जिसका नाम है Why History. हिस्ट्री क्या क्यों होती है हम वो मैं आपको बताऊंगी कि हिस्ट्री क्यों होती है। तो हिस्ट्री का मतलब क्या होता है, जो हमारे पास्ट, जो हमारा बीत चुका पल है उसको हम क्या बोलेंगे, हिस्ट्री बोलेंगे। तो हिस्ट्री क्या है, एक मिस्ट्री है। हिस्ट्री और मिस्ट्री क्या होता है, हिस्ट्री मतलब एक हमारी पिछला, अ, अ, जो जा चुका है उसके बारे में होती है। तो हिस्ट्री क्या होती है, हम हिस्ट्री क्यों पढ़ते हैं? Most of, most of our, of you would have often thought about it. The answer is simple, everything would have been a mystery if there is no history. ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसको हम लिख नहीं पाते हैं, सेव नहीं कर पाते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, हिस्ट्री बोलते हैं। हिस्ट्री के अंदर हम क्या पढ़ते हैं, हमारा पास्ट पढ़ते हैं, जो कि हम जहाँ से हम आए हैं, जो हमारा बीत गया है, हम उसको उसमें पढ़ते हैं। हम उसमें पढ़ते हैं why early, what early humans ate, वो लोग क्या खाते थे, वेयर वो कहाँ से थे, कैसे वो लोग रहते थे और कैसे वो अपना जीवन बिताते थे। ये हम सब किस में पढ़ते हैं, हिस्ट्री में पढ़ते हैं। हिस्ट्री के अंदर फाइव डब्ल्यूज आते हैं, मतलब what, why, where, who, when. What मतलब क्या, वाई मतलब क्यों, वेयर मतलब कहाँ, हु मतलब कौन और व्हेन मतलब कब। तो ये सब क्या पढ़ते हैं हम, हिस्ट्री में पढ़ते हैं। और हिस्ट्री में वन एच आता है जिसका मतलब होता है हाउ. क्या होता है, हाउ. हाउ हम, हाउ मतलब क्या होता है, कैसे। तो हाउ में कैसे होगा, how did begin life on the life कैसी आई अर्थ पे, how did the early mans communicate, early man कैसे कम्युनिकेट करते थे, how did did they move from one place to another, वो एक से जगह से दूसरी जगह कैसे जाते थे। तो ये सब किस में आता है, हाउ में आता है। व्हाट मतलब क्या होता है, व्हाट मतलब होता है क्या। तो what did our registered ancestors for doing living, वो लोग क्या करते थे उनके रहने के लिए, कैसे कपड़े पहनते थे, वो लोग क्या खाते थे, और, और हमारे रिवॉल्यूशन 1857 में क्या हुआ था वो, what is the need of war, लड़ाई की क्यों ज़रूरत पड़ी वो, अब वाई क्या होता है, why our ancestors move from one place to another, हमारे जो पूर्वज थे वो इधर से उधर क्यों जाते थे। वाई डू नेशंस फाइट, हमारे नेशंस में लड़ाई क्यों हुई वो देखते थे। Why do we need army, हमको आर्मी की ज़रूरत क्यों पड़ी वो लोग देखते थे। Why do we need nuclear power, हमको न्यूक्लियर पावर की क्यों ज़रूरत पड़ी वो लोग देखते थे। व्हेन मतलब क्या होता है, कब। When did life on the earth begin, earth पे लाइफ कब आई।
When did the Britishers come to India हमारे इंडिया में ब्रिटिशर्स कब आए कब आए? When did the India got independence India को इंडिपेंडेंस कब मिला, वो कब आया? अब वेयर में क्या आता है? Where did the first appear on the earth सबसे पहले अर्थ पे कौन आया था वो देखेंगे। Where were the most important battles कौन कौन से लड़ाई झगड़े थे वो लोग हम देखेंगे। अब हु में क्या आता है? ऐसा कौन सा पर्सन सबसे पहले मून पे गया वो हु में आएगा। Who was the first person to go to the moon सबसे पहले मून पे कौन गया वो आएगा। Who discovered India India को किसने बनाया था? जो हमारे बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स स्ट्रक्चर है वो कैसे बने थे, क्यों, किसने बनाया था, वो सब किसमें आएगा? हु में आएगा। अब हम हिस्ट्री क्या होती है वो पढ़े तो the history comes from the Greek word. कौन से वर्ड से आई है? ग्रीक वर्ड से है, जिसका नाम क्या है? हिस्टोरिया। हिस्टोरिया का मतलब क्या होता है? इन्वेस्टिगेट the past. Past को इन्वेस्टिगेट, इन्वेस्टिगेट मतलब क्या होता है कि जांच पड़ताल करना, पास्ट के बारे में जानना, उसको हम क्या बोलेंगे? हिस्ट्री बोलेंगे। The time frame under the history. अब हिस्ट्री भी कितने पार्ट्स में बांटी गई है? एक तो प्री हिस्ट्री, प्रोटो हिस्ट्री और हिस्ट्री। प्री हिस्ट्री क्या होती है? Pre history is a period for which we have no documents, events. It's a belief that human existed before prehistory, but we do not have any written record of how they lived, what they are at, etc. तो प्री हिस्ट्री में क्या होता है स्टूडेंट्स, बच्चों, प्री हिस्ट्री में क्या होता है, जो हिस्ट्री होती है जिसका हम कुछ भी रिटर्न में नहीं लिखते हैं, कोई भी हम उसके डॉक्यूमेंट्स नहीं बनाते, उसको हम क्या बोलेंगे? प्री हिस्ट्री बोलेंगे। अब प्रोटो हिस्ट्री क्या होती है? Proto history is the period between pre history and the history. Proto history क्या होती है? ऐसा समय जिस किसके बीच में, प्री हिस्ट्री और हिस्ट्री के बीच में होना, और इसके अंदर क्या होता है, हम हर चीज़ लिख कर रखते हैं कि हम लोग पहले क्या पहनते थे, हम लोग पहले क्या खाते थे। अब आता है हमारा हिस्ट्री। तो हिस्ट्री मैंने आपको बताया हिस्ट्री क्या होता है, हिस्ट्री हमारे पास्ट को बताती है। तो हिस्ट्री का कोई एंड नहीं होता है, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे हिस्ट्री का भी आगे बढ़ता जाएगा। अब हम पढ़ेंगे sources of sources of history क्या होता है। History is studied not through one particular method but through many. जो हिस्ट्री होती है वो एक तरह से हम लोग नहीं पढ़ते हैं, बल्कि बहुत सारे जो मेथड्स होते हैं हम उनसे पढ़ते हैं। It is a responsibility of historians to study, interpret and the represent past events their purest form. तो हिस्ट्री को कौन लिखता है? जो हिस्ट्री को लिखता है हम उसको क्या बोलते हैं? हिस्टोरियंस बोलते हैं। जो हिस्ट्री को लिखता है हम उसको क्या बोलते हैं? हिस्टोरियंस बोलते हैं। तो हिस्टोरियंस क्या करते हैं? हमारी हिस्ट्री को स्टडी करते हैं, इंटरप्रेट मतलब होता है रिजल्ट बताते हैं, और रिप्रेजेंट पास्ट इवेंट्स को हमको पास्ट इवेंट्स मतलब पहले इवेंट्स के बारे में बताते हैं, किसके फॉर्म में, बिल्कुल अच्छे फॉर्म में हमको बताते हैं। तो हिस्टोरियंस क्या करते हैं, स्टडी करते हैं, किसको स्टडी करते हैं, रिकॉर्ड्स को जो कि हिस्ट्री में हुए हैं। तब हिस्ट्री के भी दो सोर्सेज है, कौन कौन से सोर्स हैं, आर्कियोलॉजिकल सोर्स और literally literary sources. Archaeological source में क्या आएगा हमारा, fossils, artifacts, coins, monuments, burial sites, inscriptions and edicts. और लिटरेरी सोर्स में क्या आएगा, रिलीजियस लिटरेचर और सेक्युलर लिटरेचर आएगा। आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज क्या होते हैं, तो आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज क्या है, the clues to history lie hidden in the various archaeological sources. जो हिस्ट्री है वो हिडन मतलब छुपी हुई रहती है बहुत सारे सोर्सेज में। Remains of people and the organism that live in the past, वो काय में छुपी हुई रहती हैं, पास्ट में छुपी हुई रहती है, किसके फॉर्म में, फॉसिल्स के फॉर्म में। फॉसिल मतलब हम आगे पढ़ेंगे क्या होता है, फॉसिल्स के फॉर्म में रहती हैं। Of animal and plants, old buildings, पुरानी बिल्डिंग्स होती हैं। Remains of ancient civilization, tools, implements, coins, ये सब क्या होते हैं जिसके अंदर क्या होती है हमारी हिस्ट्री छुपी हुई रहती है। तो आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में क्या होता है कि हमारी जो हिस्ट्री काय में छुपी हुई हो, या तो कॉइन्स के रूम में छुपी हुई हो, या तो फिर किसी फॉसिल्स में छुपी हो, या पेंटिंग्स के थ्रू हमको हिस्ट्री पता है, उसको हम क्या बोलेंगे, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज बोलेंगे। अब हमारा फर्स्ट आता है फॉसिल्स। फॉसिल्स क्या होता है, जो एनिमल्स और प्लांट्स और जो ह्यूमंस के जो है पिक्चर क्या होते हैं, ऐसे दीवारों में गड़े हुए रहते हैं जो उनकी हिस्ट्री को बताते हैं, उसको हम क्या बोलेंगे, फॉसिल्स। फॉर एग्जांपल अगर देखा जाए तो डायनासोर्स जो होता है, डायनासोर्स की जो पिक्चर देख रहे होंगे आप, इसके अंदर क्या होगा कि इसकी जो पिक्चर इसके अंदर फॉल है जिसको हम बोलेंगे डायनासोर्स की पिक्चर फॉल, तो ये हमको क्या बता रही है कि पहले के ज़माने में डायनासोर्स इस प्रकार के हुआ करते थे। अब हम पढ़ेंगे आर्टिफैक्ट्स। आर्टिफैक्ट्स क्या होता है, आर्टिफैक्ट्स क्या होता है, मेड बाय मैन, जो मैन के थ्रू बनाया हम उसको क्या बोलेंगे, आर्टिफैक्ट्स बोलेंगे। Artifacts are the man made objects such as such as pottery, jewellery, seals, tools and implements. The study of artifacts reveals how people of a particular culture lived. तो इसके अंदर क्या होता है, जो हमारी हिस्ट्री किसके थ्रू पता पड़ती है, पोएट्री के थ्रू पता पड़ती है, मतलब जो हमारे सामान बने हुए हैं मिट्टी के उसके थ्रू पता पड़ती है, या ज्वेलरी के थ्रू पता पड़ेगी, या कुछ ऐसे टूल्स रहेंगे, ऐसे कुछ इम्प्लीमेंट्स रहेंगे जिसके तरह हमको हमारी जो पुरानी जो रीति रिवाज है उसके बारे में पता पड़े। तो similarly parts the tools and implements considered to have been used by hunter gatherers have been found in the excavation. मतलब क्या होता है, देखो आप एक आपको एग्जांपल से रखे, इसके अंदर खुदाई दे रखी है, इस खुदाई से हम लोगों को पता पड़ता है कि हमारा पास्ट क्या है और हम लोग कहाँ से पास्ट कर रहे हैं। ये क्या है, Pashupatinath seal from the Indus valley civilization hunter gatherers tools. ये तो टूल्स से रखे हैं और ये पशुपतिनाथ जो हमारे गॉड है उसकी जो है दीवार पे पेंटिंग दे रखी है। तो सो स्टूडेंट एयरक्राफ्ट्स मतलब क्या होता है, ऐसे दीवारों के थ्रू हमको पता पड़े कि हमारी हिस्ट्री क्या होती है। तो अब पढ़ते हैं हम कॉइन्स के बारे में। आप लोगों ने देखे होंगे पहले के ज़माने में कॉइन्स कुछ इस तरीके से हुआ करते थे। तो इस तरीके से कॉइन्स जो हुआ करते थे उससे हमको पता पड़ता था कि हमारे हिस्ट्री के ये लोग किंग रहे हुए हैं। अब आपको पता है पहले जो किंगडम से होते होते हुआ करते थे कॉइन्स पे उनके फ़ोटो चिपकाए जाते थे। तो कॉइन्स में क्या होता है, coins are the most important source of history. Coins बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सोर्स है हमारे हिस्ट्री का। They throw a great deal of lights on the times they belongs to the earliest Indian coins are called punch mark coins. जो आ, इनके जो कॉइन्स के ऊपर जो ये बने हुए रहते थे उनको हम क्या बोलते थे, पंच मार्क कॉइन्स। ये सिल्वर के हुआ करते थे, जिसके अंदर क्या हुआ करता था, या तो एनिमल्स का सिंबल बना हुआ रहता था या चैरिटेट्स। चैरिटेट्स क्या होता है, चरखो, चरखे का बना हुआ रहता था, या किसी माउंटेन या किसी देवता का छपा हुआ रहता था। अब हमारा आ रहा है मॉन्यूमेंट्स। मॉन्यूमेंट्स क्या होते हैं, तो historical structure which tell us about the life and times the people of era gone by the monument. जो मॉन्यूमेंट्स होते हैं जैसे कि हमारा ताजमहल बना हुआ है, कुतुब मीनार बना हुआ है, इनकी यादों किसी न किसी की यादों में बना हुआ है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, वो मॉन्यूमेंट्स बने हुए हैं जो कि हमारे पहले के टाइम के बताते हैं, जिनको हम हिस्ट्री कहते हैं। हिस्ट्री के बारे में बताना। अब नेक्स्ट आता है हमारा बरल साइट्स। बरल साइट्स क्या होता है, these are small और big pieces of the land. इसका, इसमें क्या होता है, छोटे या बड़े पीसेस होना ज़मीन के, which are use for burying dead people, जहाँ पे मरे हुए लोगों को रखा जाए, जो हमारे पुराने लोगों को रखा जाता है, जो मरे हुए लोगों को रखा जाता है, उसको ये लोग रखते हैं वहाँ पर और बताते हैं कि ये हमारी हिस्ट्री है, यहाँ पर ये लोग मरे थे और यहाँ पर ये वुमेन मरी थी, यहाँ पे इस जगह को दफनाया गया था। ये आपको दे रखा है, देखिए ये बरियल साइट विद स्केलेटल रिमेन्स। आजकल अगर हम इसको खोदेंगे तो हमको ऐसे स्केलेटल्स दिखेंगे। तो बरियल साइट्स मतलब क्या होता है, जहाँ मरे हुए लोगों को रखा जाता है यादों में, वो हमको हमारी हिस्ट्री बताते हैं। नेक्स्ट हमारा आएगा इंस्क्रिप्शंस और एडिक्ट्स। इंस्क्रिप्शन और एडिक्ट्स क्या होता है, the written words on the Hard surface such as wall, stone, caves, metals and pillars. आपने देखा होगा बड़े बड़े पिलर्स जो होते हैं बड़े बड़े जो गुफाएँ होती है, उनकी वॉल्स पे, दीवारों पे कुछ ना कुछ लिखा हुआ रहता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इंस्क्रिप्शंस बोलते हैं। और इंग्रेविंग्स ऑफ रॉयल मैसेजेस जो वो हमको कुछ ना कुछ मैसेज देते हैं, उसको क्या बोलते हैं, एडिक्ट्स बोलते हैं। तो इंस्क्रिप्शन और एडिक्ट्स मतलब क्या होता है, जो बहुत सारी दीवारें होती है जिनके ऊपर कोई ना कोई मैसेज छोड़ जाते हैं, उनको हम बोलते हैं इंस्क्रिप्शन और एडिक्ट्स। ये देखो आपको बहुत बड़ी पिलर दे रखी है जो हमको कुछ ना कुछ बता रही है, तो इसका ये क्या हो गई, हमारी इंस्क्रिप्शन एंड एडिक्ट्स हो गई। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे लिटरेरी सोर्स। लिटरेरी सोर्स क्या होते हैं? Literary source are the oral and the written records of humans who live thousand of years ago. जो बुक्स में हम लोग जिनको संभाल के रखते हैं उनको हम क्या बोलेंगे? लिटरेरी सोर्स। लिटरेरी सोर्स या तो ओरल में उनकी वीडियोस बनी हुई रहेगी या रिटर्न में उनका कुछ ना कुछ लिखा हुआ रहेगा, उसको हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे? लिटरेरी सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री। वो क्या है? हमारे लिटरेरी सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री कहलाएगी। We know a lot about the lives and times of the ancient people because these records have been transferred over generation orally in the form of folk tales या songs and myths. हम लोग जो पुराने ज़माने के गाने सुनते हैं या तो फिर कोई बहुत सारे फोल्क टेल्स या कहानी सुनते हैं ओरली, तो उसको हम क्या बोलेंगे? वो हमारी हिस्ट्री को कैसे बता रही है? एक लिटरेरी सोर्स के रूप में बता रही है। Writing was invented around five thousand years ago. जैसे जैसे समय बढ़ता गया वैसे वैसे उन लोगों ने हिस्ट्री को लिखना भी स्टार्ट करते गए। And people learn to put together letters from the words and sentences. उन लोगों ने क्या करा, जो लेटर्स होते थे उनसे वर्ड्स बनाने लगे और then उन लोगों ने सेंटेंस बनाए। और उसके बाद पहले के ज़माने में पेपर राइटिंग नहीं थी, लेकिन जैसे जैसे समय बदलता गया और पेपर राइटिंग उन लोगों ने शुरू करना स्टार्ट कर दी। वो लोग काय पे लिखने लग गए? प्लाम लीव्स, बड़े बड़े पत्तों पे लिखने लग गए, स्टोन वॉल्स, दीवारों पे लिखने लग गए, पत्थरों पे लिखने लग गए। वो लोग क्या करने लगे? लिखना स्टार्ट करते गए, जिसको हम क्या बोलते हैं? मैन्यू स्क्रिप्ट्स बोलते हैं। मैन्यू स्क्रिप्ट्स क्या होता है? ड्राइव फ्रॉम मेन्यू वर्ड, जो कि लैटिन वर्ड से आया है, मेन्यू मेन्यू वर्ड से आया है। इसका मतलब क्या होता है? हाथ से लिखना। अब हम पढ़ेंगे रिलीजियस लिटरेचर। तो रिलीजियस लिटरेचर्स क्या होते हैं? Religious literatures contains manuscript which are related from, कौन कौन से आपने पढ़े ही है? ऋग्वेदा होते हैं, सामवेदा होते हैं, यजुर्वेदा होते हैं, अथर्ववेदा होते हैं, ये हमारे, और रामायण, महाभारत, ये पुराण, ये सब हमारे पुरानी लिखी हुई है। तो रिलीजियस लिटरेचर मतलब क्या होता है? जो हमारे पहले से ही लिखे हुए होती है। देखिए ऐसे टाइप में लिखे हुए रहते हैं, उनको हम क्या बोलेंगे? रिलीजियस लिटरेचर्स बोलेंगे। अब स्कैलर्स लिटरेचर्स क्या होते हैं? स्कैलर्स मतलब होता है अलग अलग। Scholars literatures.